अपना नाम संतों की संखला में चोड़ा रविदाजी महाराज ने क्यों अरे कर्म निभाया अपना ना धर्म छोड़ा कर्म अपना किया पर उसी कर्म में अपने धर्म को नहीं छोड़ा रविदाजी महाराज ने अपने धर्म को नहीं छोड़ा इसलिए कहना है कर्म के साथ मैं अपने धर्म को नहीं छोड़ा कर्म के साथ मैं अपने धर्म को नहीं छोड़ा क्यों है मनुचंगा है मनुचंगा कठोते में गंगा मन जंगा तो कठोते में गंगा कोई प्यक्ति तरसन करने के लिए बगवान के कहीं कया वहां जाने के बाद में किसी का कोई आभूसर गंगा जी में गिर गया और जब उसने बहुत खोज की पर वह आभूसर वहां नहीं मिला और लोट करके जब रविदास जी महाराज की यहां वो लोग आये उनसे का आभूसर नखो गया है तो रविदास कहने लगे कि मन चंगा तो कठोती में गंगा आपने कठोती में हाथ डाला तो उसे वह आभूसर मिल गया है तालिया भाई तालिया मन चंगा कठोते में गंगा ये कभियों ने कहा ये कभियों ने कहा अरे भक्त न तू जा देखा रैतास की तरह भक्त न तू जा देखा रैतास की तरह कि अधिकर ना अपना चोड़ा रविधास जी महराज ने अपना जो कर्म था उनका वो करते थे परभगवान के इतने परम भक्त थे इतने परम भक्त थे इतना परम भक्त थे एना है उनी की फूजा उनी से धंड़ा भगवान सालक राम की पूजा करते थे और उनी से अपना धंदा भी करते थे और उन्हाप पूजावीन की भी करते थे यह उनका नित्य का काम ना इसलिए कहना है और इस कारीकम को हमारे जैपाल सिंह सोलंकी जी रेकोर्ड कर रहे हैं और महुत-भधन धन्वाद है जैपाल सिंह दोलंकी जी और सुमझत सोलंकी स्टूडियो का कि अचे हैं अम्ह involvement कैना है अविखिण ताथ जाना करें कि तना का यह भी बीद में कहना है और भक्त तिरों मनी कहलते हैं बवाब़ा ये रविदास हो भक्त सरों मनी यनि भक्तों में सब्से प्रत्रम किंति होती है तो बवर भी हास महायाज की इसलिए कहना है अरे भक्त से रोमणी कहलाते हैं ये रविदास महराज है और जिनका नाम लेते ही बिगड़े बन जाते ये काज है अरे धर्मो धारी पड़े धर्मो धारी पड़े हर संकट को सहा परवक्त न दूजा देखा रेदास की तरह परवक्त न दूजा देखा रेदास की तरह वेदा का यमत अर शंतों ने कहा कि भक्त न तूजा देखा रेदास की तरह परवक्त न दूजा देखा रेदास की तरह परवक्त न दूजा देखा रेदास की तरह वो भक्त न तूजा देखा रेदास की तरह परवक्त न दूजा देखा रेदास की तरह